है क्वेश्चन जो लॉन्ग आंसर टाइप जो आ रहा है ना, मतलब लंबा लंबा क्वेश्चन दे रहा है, एक लाइन मतलब दो लाइन का क्वेश्चन और एक लाइन का, एक एक लाइन का पूरा ऑप्शन दे रहा है। लड़का लोग पहले पढ़ के तो समझे उसको। और हाँ, जो लड़के लोग पूरा हिंदी वाले हैं, कम से कम आप इंग्लिश वर्ड को जरूर रट लें, इंग्लिश वर्ड पे ध्यान दें, क्योंकि अब इंग्लिश फेस का चेहरा आएगा तो क्वेश्चन नहीं बनेगा। ठीक है, अभी स्टार्ट करते हैं। तुम लोग हमको केला के क्या बोलते हैं, केला के पेड़ पे चढ़ा रहे हो ना, कि ऊपर चढ़ाएँ फिर नीचे से गिर, ऊपर से गिर जाए। चलो स्टार्ट करते हैं कि VENTILATION क्यों जरूरी है पहले, क्योंकि अब क्वेश्चन इसी तरीके से क्वेश्चन आएगा, ठीक है, कि वाई VENTILATION इज नेसेसरी। चार ऑप्शन देगा, ए मतलब ऑप्शन दे देगा ए बी सी डी, एक में दे देगा ऑल, ठीक है, ए बी सी और एक में दे देगा ऑल ऑप्शन। तो है कि लड़का को पहले मीनिंग समझना होगा, ये जो क्या लिखा हुआ है इसका मीनिंग, मीनिंग समझ जाओगे टिक हो जाएगा। तो हम लोग माइंस में VENTILATION क्यों प्रोवाइड करते हैं, तो VENTILATION प्रोवाइड करने का पहला क्या लिखा हुआ है, to clear away smoke steam dust. Mines में क्या होता है, बस अभी से स्टार्ट हो रहा है, सौम्या रंजन प्रधान अभी स्टार्ट हो रहा है। जो भी माइंस में मान लो मशीनरी वगैरह चलता है, अगर कुछ स्मोक वैसा प्रोड्यूस हो रहा है या स्टीम या डस्ट जो माइंस में जनरेट हो रहा है, क्योंकि मान लो ड्रिल मशीन यूज हो रहा है, एसडीएल चल रहा है, तो एसडीएल का मूवमेंट के कारण भी डस्ट प्रोड्यूस होता है। या लॉन्गवाल में अंडर, मतलब लॉन्गवाल मशीन, मतलब लॉन्गवाल फेस पे अगर मान लो सीरर वगैरह चल रहा है, तो कटिंग से जो भी डस्ट वगैरह जनरेट हो रहा है, तो वो डस्ट को, स्मोक को और स्टीम को माइंस से क्लियर करने के लिए कि माइंस में प्रेजेंट ना रहे। अगर प्रेजेंट रहेगा तो आदमी लोग जो भी वर्क पर्सन वहां पे काम कर रहा है उसका क्या होगा, इफिशियंसी घट जाएगा। तो पहला पॉइंट यही है, कुछ नहीं है। सेकंड में क्या है कि हम लोग जानते ही हैं कि जब कोयले का फॉर्मेशन होता है तो उसी टाइम उसमें मीथेन गैस वगैरह ट्रैप हो जाता है। और जब हम लोग कोयला को कटिंग करते हैं, मान लो ये कोयला सिम गया हुआ है, जब फॉर्मेशन हो रहा था तो उसी टाइम कहीं इसमें मीथेन गैस ट्रैप हो गया। अब जब हम लोग कोयला को ड्रिलिंग ब्लास्टिंग करके काट रहे हैं, पतला कर रहे हैं, पतला कर रहे हैं, तो अचानक से क्या होता है, ये जो मीथेन गैस अगर कोयला में प्रेजेंट है वो बाहर निकलता है। तो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में निकलता है, जो गैस ब्लोअर के नाम से जाना जाता है, गैस आउटबर्स्ट होता है। तो वो सारा चीज़ हम लोग मीथेन वाला चैप्टर पे जाएँगे तब वहां पे पढ़ेंगे। तो क्या है, जो भी माइंस में इनफ्लेमेबल गैस निकल रहा है, ज्वलनशील, और जो भी नॉक्सियस गैसेस, जैसे मान लो ब्लास्टिंग के बाद क्या होता है, एनओएक्स प्रोड्यूस हो रहा है, नाइट्रस फ्यूम्स वगैरह, तो वो सबको डाइल्यूट करने के लिए, डाइल्यूट मतलब क्या कि जो परमिसिबल लिमिट, मान लो सीओ का परमिसिबल लिमिट कितना है, 50 पीपीएम, और माइंस में मान लो कोई डीजल लोकोमोटिव चल रहा है, क्योंकि डीजल वाला से ही मेनली सीओ प्रोड्यूस होता है, इससे मान लो निकल जा रहा है 500 पीपीएम, तो इसको क्या करना होगा, हम लोग कम कैसे कर सकते हैं, हम लोग हवा अच्छा कर देंगे, वेंटिलेशन अच्छा कर देंगे। तो वेंटिलेशन इंप्रूव करके क्या करेंगे हम लोग, इसको डाइल्यूट कर देंगे, इसमें प्योर एयर मिक्स कर देंगे, जो सरफेस से हवा आ रहा है वो प्योर एयर जाएगा तो क्या करेगा, डाइल्यूट कर देगा। तो डाइल्यूट करके क्या करेगा, परमिसिबल लिमिट। तो वही है, to dilute the gases that are inflammable और नॉक्सियस। थर्ड में क्या है कि आदमी लोग जो भी वहाँ पे काम कर रहा है तो उसको सफिशिएंट क्वांटिटी में, सफिशिएंट अमाउंट में ऑक्सीजन मिलना चाहिए। जो ऑक्सीजन का परसेंटेज क्या है कि 19% से कभी भी कम नहीं होना चाहिए। तो क्या है यहाँ पे, to provide air containing sufficient oxygen. Next क्या है कि कहीं फायर सीम हो गया या कहीं स्पॉन्टेनियस हीटिंग हो रहा है, सारा पढ़ेंगे पढ़ेंगे हम लोग, स्पॉन्टेनियस हीटिंग क्या होता है, ब्लैक डैम्प वगैरह सारा चीज पढ़ेंगे हम लोग आगे चलकर। तो ये क्या करेगा, हवा के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, जो बहुत ज्यादा एक्सेस राइज ऑफ टेम्परेचर होता है, टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं। जो माइंस में ह्यूमिडिटी प्रेजेंट होता है, ह्यूमिडिटी को हम लोग हटा सकते हैं, जो क्या है, harmful to health of person. तो ये पहला क्वेश्चन तुम्हारा वेंटिलेशन में यही क्वेश्चन बन जाता है। ये क्वेश्चन हम एमसीक्यू भी करवाएँगे, एमसीक्यू रखे हुए हैं तो वहां पे तुमको सेम टू सेम ये डाटा मिल जाएगा वहां पे। तो वेंटिलेशन ये सब और बहुत सारा रीजन हो सकता है। तो मेन जो रीजन है अपना कि ये चार रीजन के, के लिए हम लोग को वेंटिलेशन माइंस में बहुत जरूरी है। अगर वेंटिलेशन अच्छा नहीं रहेगा, मान लो पहले के टाइम में क्या था, मैकेनिकल वेंटिलेशन नहीं था, नेचुरल वेंटिलेशन के थ्रू काम होता था। तो गर्मी में हवा का डायरेक्शन अलग होता था, जो इंटेक रहता था वो पता चला कि ठंडा के टाइम में वो रिटर्न बन गया, ऐसा सिचुएशन होता था पहले के टाइम में। तो पहले में माइंस में काम, मतलब पहले के टाइम में काम करना बहुत ही टफ होता था। अब है कि तरह तरह का मशीनरी जो मतलब डस्ट को कंट्रोल कर पाए, जो हवा के क्वांटिटी को इम्प्रूव कर पाए। अब बहुत सारा ऐसा टेक्निक आ गया है कि अब माइंस में थोड़ा अंडरग्राउंड में भी आदमी काम कर लेता है आसानी से, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होता है। नहीं तो पहले देखते नहीं हो, सब हाफ पैंट चड्डी बनियान में सब काम करता था माइंस में। अब है कि सब जाता है एकदम मस्त शर्ट जीन्स फुल पैंट पहन के। तो ये वेंटिलेशन क्यों जरूरी है वो हुआ। अब पढ़ते हैं हम लोग कि स्टैंडर्ड ऑफ वेंटिलेशन क्या होता है, ये सभी को पता होगा। और ये इसी से पहला क्वेश्चन आएगा एग्जाम में एमसीएल में। और क्या क्वेश्चन आएगा, वो न्यूमेरिकल में आएगा क्वेश्चन, ठीक है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएगा एमसीएल में स्टैंडर्ड ऑफ वेंटिलेशन से। MCL और WCL दोनों में चांस है। यूपीपीएससी में आ ही चुका है, यूपीपीएससी माइन इंस्पेक्टर वाले एग्जाम में यहाँ से न्यूमेरिकल क्वेश्चन आया हुआ था।
ठीक है, तो क्या है, as per C M R regulation number 153 2, ज्यादा कुछ बताएँगे नहीं। In ventilating district, ventilating district का मीनिंग क्या होता है समझने की कोशिश करो। ये मान लो डाउन कास्ट शाफ्ट है, क्या है डाउन कास्ट शाफ्ट, हवा नीचे जा रहा है इससे, ठीक है, हवा गया, ये मान लो क्यू क्वांटिटी आ रहा है हवा, क्यू क्वांटिटी हवा गया। अब यहाँ से क्या किए, हवा को हम अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट बना दिए माइंस में, ये दो डिस्ट्रिक्ट हो गया, और डिस्ट्रिक्ट बना सकते हैं, जितना बनाने का मन है बना दिए अपना, और ये रिटर्न हो गया, ये अपकास्ट शाफ्ट हो गया, ये क्या हो गया अपकास्ट शाफ्ट, ये हो गया डाउन कास्ट शाफ्ट। तो वेंटिलेटिंग डिस्ट्रिक्ट, ये इसका देखना डिफिनेशन दिया हुआ है रेगुलेशन में, डिफिनेशन दिया हुआ, क्या दिया हुआ है कि जिसका इंडिपेंडेंट, अब क्या है कि देखो यहाँ पे हम दो एग्जांपल दे रहे हैं जिससे सारा चीज क्लियर हो जाएगा कि मान लो अगर एक ये डिस्ट्रिक्ट है, दूसरा डिस्ट्रिक्ट ये है, तीसरा डिस्ट्रिक्ट ये है, एक जगह इस तरीके का अरेंजमेंट है, ये डाउन कास्ट शाफ्ट हो गया और ये अप कास्ट शाफ्ट हो गया, ठीक है, और दूसरे जगह अरेंजमेंट ऐसा, हम डिस्ट्रिक्ट ऐसा करके रखे हुए। तो यहाँ पे क्या है कि ये जो हवा आ रहा है ना, ये हवा पहले इस डिस्ट्रिक्ट को वेंटिलेट करेगा, तो फिर ये हवा दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाएगा, फिर ये हवा तीसरे डिस्ट्रिक्ट में जाएगा, फिर रिटर्न से अपकास्ट शाफ्ट के थ्रू बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ पे क्या दिक्कत हो रहा है, देखो एक लड़का ड्रिंक करके आ गया है क्लास में, राहुल बिसेन गुड आफ्टरनून बोल रहा है अभी। यहाँ पे क्या है प्रॉब्लम कि यहाँ पे ये हवा, यहाँ मान लो फेस में वेंटिलेट किया, इसके साथ फेस को वेंटिलेट किया तो क्या आ गया, डस्ट आ जाएगा, फ्यूम्स आ जाएगा, अगर ह्यूमिड, ह्यूमिड वाला कंडीशन रहेगा तो ह्यूमिडिटी आ जाएगा, ठीक है। अब इसके थ्रू क्या होगा, ये आ जाएगा सेकेंड वाले डिस्ट्रिक्ट में, इसको लेके, और सेकेंड वाला डिस्ट्रिक्ट से और खराब हवा होके पहुंचेगा थर्ड वाले में, तो ये कितना खतरनाक हो जाएगा ये, क्योंकि फेस में तो फ्रेश एयर मिलेगा ही नहीं, फेस में फ्रेश एयर मिलेगा ही नहीं। लेकिन इस केस में क्या है कि सभी डिस्ट्रिक्ट में ये जो क्वांटिटी क्यू आ रहा था इसको थोड़ा सा इधर बांट दिए, क्यू वन क्वांटिटी इधर जाओ, क्यू टू तुम्हारे पास जाएगा, क्यू थ्री इसके पास जाएगा, सभी के पास एकदम फ्रेश एयर जा रहा है। और रिटर्न में क्या हो रहा है, सब एक जगह जाके मिल रहा है हवा, इधर से इधर जाके मिल रहा है क्यू वन, इधर से क्यू टू, क्यू थ्री, और ये ऊपर निकल जा रहा है। तो वेंटिलेटिंग डिस्ट्रिक्ट का डेफिनेशन क्या होता है, जिसके पास इंडिपेंडेंट इनटेक एयरवे है, from the main intake airway. जो स्टार्ट कहाँ हो रहा है, ये मेन इनटेक एयरवे से सेपरेट सभी के लिए इंडिपेंडेंट इनटेक एयरवे स्टार्ट हो रहा है। और टर्मिनेट कहाँ हो रहा है, मेन रिटर्न एयरवे में जाके सब जाके मिल जा रहा है और मिल के बाहर निकल जा रहा है। क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम सभी वर्कर लोग जो यहाँ काम कर रहा है एकदम मस्त होके काम कर रहा है। बोला वाह मैनेजर माइंस का अच्छा है, वेंटिलेशन ऑफिसर बहुत अच्छा है, हम लोग एकदम ठंडा ठंडा हवा मिल रहा है। और यहाँ पे गाली देगा मैनेजर को, वेंटिलेशन ऑफिसर को कि फाकीबाज है, वो तो काम ही नहीं करता है, उसको तो आता ही नहीं माइनिंग। ठीक है, तो यहाँ पे यही वेंटिलेटिंग डिस्ट्रिक्ट का डिफिनेशन ही यही है सिंपल, कि जहाँ पे सेपरेट इंडिपेंडेंट इनटेक एयरवे है जो मेन इनटेक एयरवे से स्टार्ट हो रहा है और टर्मिनेट कहाँ हो रहा है, मेन रिटर्न एयरवे पे। तो ये होता है वेंटिलेटिंग डिस्ट्रिक्ट का डिफिनेशन। अब क्या है इसमें कि नॉट लेस देन, ये सभी को पता होगा, नॉट लेस देन साइन हमेशा ध्यान रखो, ये साइन नॉट लेस देन का है, not less than six cubic metre per minute of air per person. मतलब एक आदमी के लिए एक मिनट में छह क्यूबिक मीटर से हवा कम नहीं होना चाहिए एक लार्जेस्ट शिफ्ट में। और दूसरा क्या दिया हुआ है, और 2.5 cubic metre of air per ton daily output. Daily का वर्ड को ध्यान देना है, मतलब क्या कि एक दिन में जितना टन कोयला निकल रहा है, मतलब अगर एक दिन में एक ही टन कोयला निकल रहा है तो कम से कम 2.5 क्यूबिक मीटर हवा जरूर भेजना है माइंस में। और ये क्या दिया हुआ है, मेन पावर के हिसाब से लार्जेस्ट शिफ्ट, देखो यहाँ लिखा हुआ है, ये लार्जेस्ट शिफ्ट को हम लोग भूल नहीं सकते हैं। लार्जेस्ट शिफ्ट में मतलब किसी भी शिफ्ट में जिस शिफ्ट में सबसे ज्यादा मेन पावर काम कर रहा है ना, उसको हम लोग बोलेंगे लार्जेस्ट शिफ्ट। और उसके अकॉर्डिंग जैसे मान लो एक शिफ्ट में सौ आदमी काम कर रहा है, एक शिफ्ट में 200 आदमी काम कर रहा है, एक शिफ्ट में 300 आदमी काम कर रहा है, तो लार्जेस्ट शिफ्ट क्या हो गया 300। तो हम लोग जो फैन बैठाएंगे, जो पंखा का डिजाइन करेंगे, वो लार्जेस्ट शिफ्ट के अकॉर्डिंग करेंगे, क्योंकि अगर छोटा वाला के अकॉर्डिंग कर लेंगे 100 के अकॉर्डिंग, तो क्या होगा, जब 200 आदमी शिफ्ट में काम करेगा, जब 300 आदमी काम करेगा तो उसको हवा उतना नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए हम लोग लार्जेस्ट शिफ्ट के अकॉर्डिंग क्या करेंगे, फैन का डिजाइन करवाएंगे। कि अगर मान लो, अगर सिंपल ये है कि एक मिनट में एक आदमी के लिए कम से कम 6 क्यूबिक मीटर हवा जरूर जाना चाहिए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लार्जेस्ट शिफ्ट 300 दिया हुआ है, मतलब 300 इंटू छः कितना हो जाएगा, 300 इंटू सिक्स, मतलब 1800 क्यूबिक मीटर पर मिनट, मतलब 300 आदमी के लिए एक मिनट में है ना 1800 क्यूबिक मीटर हवा माइंस में भेजना होगा। या अब देख लेते हैं, एक प्रोडक्शन का डाटा दे देते हैं कि एक दिन में जितना प्रोडक्शन हो रहा है, मान लो एक दिन में 800 टन प्रोडक्शन हो रहा है, 800 टन प्रोडक्शन हो रहा है, तो क्या हो जाएगा 800 इंटू टू पॉइंट फाइव, तो कितना हो जाएगा पच्चीस अट्ठी दो सौ, दो हजार क्यूबिक मीटर पर मिनट होगा यहाँ पे पर मिनट। अब दोनों में जो ज्यादा है, दोनों में कौन ज्यादा है, मतलब क्या प्रोडक्शन के बेसिस पे या मेन पावर के बेसिस पे? तो मेन पावर के बेसिस पे देख रहे हैं कि 1800 क्यूबिक मीटर पर मिनट आ रहा है, और प्रोडक्शन के बेसिस पे देख रहे हैं कि एक मिनट में 2000 क्यूबिक मीटर हवा भेजना है, तो दोनों में जो ज्यादा है हम लोग उतना हवा जो माइंस का जो इन बाय मोस्ट गैलरी रहेगा माइंस का, passes along the last ventilation connection in the district, which means the in by most gallery in the district along which the air passes। मतलब सबसे लास्ट VENTILATION कनेक्शन जहां तक हवा पहुंच रहा है माइंस में, एकदम वहां पे इतना हवा पहुंचना है माइंस में, 2000 क्यूबिक मीटर पर मिनट। तो ये न्यूमेरिकल 100% मान के चलो आने वाला है तुम लोग के एग्जाम में। थोड़ा देर में कुछ लड़का लोग तो भूल ही जाएगा, उसके बाद हम लोग न्यूमेरिकल उस पर प्रैक्टिस करेंगे। न्यूमेरिकल है, दो दो न्यूमेरिकल रखे हुए हैं, एक रखे हुए हैं माइन इंस्पेक्टर के एग्जाम का और एक रखे हुए हैं सिंपल बुक का। सेकंड में क्या दिया हुआ है, ये सब तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि किसी भी पॉइंट पे माइंस में जहां पे आदमी लोग काम कर रहा है या वो पास कर रहा है, जैसे ट्रेवलिंग रोड में क्या हो रहा है, आना जाना कर रहा है, तो air does not contain less than, मतलब ऑक्सीजन का जो परसेंटेज होना चाहिए हवा में वो 19% से कम नहीं होना चाहिए। मतलब क्या, इसको क्या लिख सकते हैं कि ऑक्सीजन का जो परसेंटेज रहेगा वो ग्रेटर देन इक्वल टू 19% रहेगा, ठीक है। और जो CO2 का परसेंटेज है वो मोर देन 0.5% नहीं होना चाहिए। मतलब क्या, जो CO2 का परसेंटेज रहेगा वो लेस देन इक्वल टू 0.5%। ये डाटा सभी को पता होगा। और percentage of inflammable gas, inflammable gas में मेनली क्या पाया जाएगा, CH4। मेन जो मेन है इसमें CH4 रहेगा, बाकी इथेन प्रोपेन ब्यूटेन बहुत सारा चीज जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। मेन है इसमें मीथेन मेन कंपोनेंट। तो परसेंटेज ऑफ इन्फ्लामेबल गैस जो रिटर्न में रह पाया जाएगा, रिटर्न में 0.75 से अधिक नहीं होना चाहिए।
0.75 से अधिक नहीं होना चाहिए। और जनरल बॉडी ऑफ माइंस में किसी प्लेस में अगर हम लोग देखेंगे तो वहां पे 1.25 से अधिक नहीं होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन लड़का लोग बहुत बार कंफ्यूज कर जाता है कि रिटर्न में कम था या रिटर्न में ज्यादा था। रिटर्न में 0.75 से अधिक नहीं होना चाहिए। अगर 0.75 से अधिक रिटर्न में मिल रहा है, इसका मतलब क्या कि जो माइंस में बाकी किसी प्लेस में जो गैस निकल रहा है हम लोग उसको अच्छे तरीके से हवा देके डाइल्यूट नहीं कर पा रहे हैं, उतना मेरा वेंटिलेशन सफिशिएंट नहीं है, जिसके कारण क्या हो रहा है कि रिटर्न में मीथेन का परसेंटेज 0.75 से अधिक हो जा रहा है। सो रिटर्न में 0.75 से अधिक नहीं होना चाहिए और बाकी जनरल प्लेस ऑफ माइन में 1.25 से अधिक नहीं होना चाहिए। अब आता है कि डब्ल्यूबीटी, डब्ल्यूबीटी के बारे में जस्ट हम लोग जब हाइग्रोमीटर पढ़ेंगे तो बताएंगे डब्ल्यूबीटी। तो वेट बल्ब टेम्परेचर किसी भी प्लेस पे 33.5 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक नहीं होना चाहिए। देख लो साइन के बारे में हम एक बार लिख दे रहे हैं कि ये जो साइन है ना, ये साइन है ग्रेटर देन का, ग्रेटर देन का, ये साइन है ग्रेटर देन इक्वल टू, ये साइन है मतलब नॉट ग्रेटर देन या नॉट मोर देन। और इसी तरीके का सिमिलर क्या हो जाएगा, ये जो साइन है ये साइन है लेस देन का, ये साइन है लेस देन इक्वल टू का, और ये साइन है नॉट लेस देन। अब आता है नॉट लेस देन मतलब क्या, इससे कम नहीं। अगर मान लो कहीं आता नॉट लेस देन मतलब क्या, हमेशा उससे ज्यादा या इक्वल रहेगा, मतलब ये दोनों साइन का मीनिंग एक तरीके से इक्वल हो गया, ये साइन का और ये साइन का मीनिंग इक्वल हो गया। ये नॉट लेस देन मतलब क्या, हमेशा उससे ज्यादा रहेगा, उससे ज्यादा रहेगा या उसके इक्वल रहेगा। तो ये साइन है ना ग्रेटर देन इक्वल टू। तो इस साइन कन्वेंशन को ध्यान रखना। हो सकता है एमसीएल नहीं दिया है, एनसी, एनसीएल नहीं दिया है, एमसीएल हो सकता है दे दे साइन वाला, कुछ ना कुछ तरीके से फंसाना चाहेगा ही कोई ना कोई एग्जाम में। तो क्या बोल रहा है यहाँ पे कि डब्ल्यूबीटी वेट बल्ब टेम्परेचर किसी भी केस में 33.5 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक नहीं होना चाहिए। अगर इफ वेट बल्ब टेम्परेचर किसी जगह पे 30.5 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक हो गया तो वेलोसिटी ऑफ एयर उस जगह पे not less than 1 metre per second, मतलब वेलोसिटी ऑफ एयर 1 मीटर पर सेकेंड या उससे ज्यादा होगा, 1 मीटर पर सेकेंड से कम नहीं होगा। अब बात आता है कि हम लोग कब जाँच करेंगे, क्या मैनेजर लोग डेली जाँच करते हुए चलेगा माइंस में कि आज डब्ल्यूबीटी कितना है या ऑक्सीजन का परसेंटेज कितना है, कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज कितना है, इन्फ्लेमेबल गैस का परसेंटेज कितना है। डेली किसी के पास टाइम उतना नहीं है कि डेली जाँच करेगा, 7 दिन में भी जाँच करना मुश्किल बात है। तो क्या करेगा, ये सब चीज के लिए जो एयर सैंपल लेना पड़ेगा, टेम्परेचर रीडिंग लेना पड़ेगा, ये सारा चीज के लिए 30 दिन में एक बार, ठीक है, कितने दिन में, at least once in every 30 days, कम से कम एक बार 30 दिन में जाँच वगैरह सारा करके वो चेक करेगा माइंस का। डेली ये सब काम डेली करने का नहीं है, ये सब काम क्या है, महीना में कम से कम एक बार होना चाहिए, महीना में कम से कम एक बार ये सब काम होना चाहिए। कोई बोल रहा है सर इन बाय और आउट बाय को थोड़ा समझा दीजिए, समझ लो क्या होता है। ये हीडिंग है, ठीक है, ये क्या है, हीडिंग, कि जिसको ये डेवलप करके फेस बनाया जाता है। ये दो ही हीडिंग का बनाए हुए हैं, मान लो एक आध इधर रहेगा तो रहेगा, अच्छा एक और बना देते हैं। अब क्या है, मान लो इधर अपना इंटेक है, ये इंटेक वाला है, और यहाँ से क्या है कि हवा रिटर्न होगा, ठीक है, हवा इधर रिटर्न होगा। तो ये मान लो फर्स्ट इंट, ये अपना मान लो इंटेक जा रहा है, ये पहला फेस मतलब पहला हेडिंग है, दूसरा हेडिंग है, तीसरा हेडिंग है। तीनों हेडिंग से कितना फेस बन सकता है, एक फेस इधर चलाएँगे, एक फेस इधर बन जाएगा, एक फेस इधर जाएगा इसका। और ये दोनों का अगर मिलाएँगे, जो नहीं बोलते हैं, जो पढ़ते थे हम लोग एडजॉइनिंग गैलरी 9 मीटर वाला, दोनों मिला के क्या हो जाएगा, एक गैलरी बन जाएगा। यहाँ पे इसको आगे चलाएँगे तो क्या हो जाएगा, दोनों मिलके एक गैलरी बन जाएगा। एक इधर रहेगा, ये हेडिंग चलेगा, ये दोनों मिलके गैलरी बन जाएगा। तो इन बाय मोस्ट गैलरी अगर बोले, अब क्या हो गया, ये मान लो पूरा फेस इस तरीके से बन गया है, तो मस्त कोयला का पिलर बन गया है, इधर भी है।
हवा इधर से आ रहा है, पहला फेस है, तो ये फेस का ये आ गया इन बाय, और ये क्या हो गया, जिधर से निकल रहा है ये ब्रिटिश क्लोथ देख के हम लोग मान लो फेस में हवा पहुँचा रहे हैं, ये हो गया आउट बाय, ये क्या हो गया, आउट बाय हो गया। फिर इस फेस के लिए जो पिलर है, मान लो यहाँ फेस है, तो इसके लिए क्या हो गया, ये इन बाय हो गया, ये हवा क्योंकि अब इधर से ही जाएगा, ये इसका आउट बाय हो गया येलो पॉइंट। इसके लिए ये इन बाय हो गया और ये वाला पॉइंट क्या हो गया, आउट बाय। तो हम लोग क्या बोल रहा है, जो लास्ट वेंटिलेशन कनेक्शन है, देखो यहाँ पे passes along the last ventilation connection in the district, which means the in by most gallery in the district. In by most, इसके लिए सबसे मान लो ये लास्ट फेस है मेरा, तो लास्ट फेस के लिए सबसे इन बाय कौन हो गया, ये पोर्शन हो गया। मतलब यहाँ पे अगर हवा का मेजरमेंट करेंगे in by most of the gallery, तो यहाँ पे वो चीज मिलना चाहिए, जो क्वांटिटी है वो यहाँ तक पहुँचना चाहिए, तब है ना कि यहाँ पे फेस को वेंटिलेट करते हुए निकल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये इन बाय हो गया। इन बाय कौन है, आउट बाय है कौन, समझ में आया। फेस में ये फेस हो गया, ये इन बाय हो गया, ये आउट बाय हो गया। इस फेस के लिए ये इन बाय हो गया, ये आउट बाय हो गया। इस फेस के लिए इन बाय हो गया, फिर हवा फेस को वेंटिलेट करते हुए निकल जाएगा रिटर्न से, वो आउट बाय हो गया, ठीक है। आता है क्वेश्चन एमसीएल वाले एग्जाम में आ सकता है कि जनरल बॉडी ऑफ एयर में मीन्स मतलब क्या है। ये क्वेश्चन हम टेस्ट में दिए हुए थे, लड़का लोग इसको रिपोर्ट किया हुआ था, मतलब उसको डिफिनेशन पता नहीं था, उसको डिफिनेशन पता नहीं था तो रिपोर्ट किया हुआ था। एक लड़का एक क्वेश्चन को रिपोर्ट किया हुआ था, क्या क्वेश्चन था वो, जो बकेट रूल एक्सकेवेटर का या ड्रेग लाइन का था क्वेश्चन, कि ड्रेग लाइन का ट्रेलिंग केबल का लेंथ कितना होता है, 600 मीटर होता है। तो लड़का जान रहा था कि एच एम एम का तो कभी भी 300 मीटर वाला डाटा रटा हुआ था उसका, कि एच एम एम का 300 मीटर होता है, ऐसा कुछ था उसका आंसर। तो उसको रिपोर्ट क्या होता, उसको हम फिर फोन किए कि तुम ये बताओ कि तुम ये ड्रेग लाइन वाला क्वेश्चन जो 600 मीटर लेंथ होता है तुमको पता है पहले? बोला नहीं सर, हमको पता है कि एच एम एम का 300 मीटर से अधिक नहीं होता है, बाकी नॉर्मली 90 मीटर से अधिक कम नहीं होना चाहिए। तो उसको बोले कि पहले इलेक्ट्रिसिटी रूल जो है उसको निकाल के देखो क्या दिया हुआ है वहां पे, उसके बाद क्वेश्चन को रिपोर्ट करना या टिक करना। रिपोर्ट करना ऐसा क्या होता है कि हम लोग एक बार जरूर देखेंगे क्वेश्चन को, हाँ रिपोर्ट क्यों किया है, लेकिन गलत भी रिपोर्ट नहीं करना चाहिए।
सभी लोग को बोलते हैं कि जो क्वेश्चन अगर लग रहा है गलत है, ठीक है ना, अगर गलत क्वेश्चन लगता है टेस्ट में, क्योंकि हो सकता है क्वेश्चन सेट करने में गलती हो सकता है, अगर गलत है तो रिपोर्ट कर दो। रिपोर्ट करने से क्या होगा, उस क्वेश्चन को हम लोग चेक करते हैं कि हाँ सही में गलत है या इसी तरीके से है। तो जनरल बॉडी ऑफ एयर मतलब क्या होता है कि general atmosphere in a coal seam, कि कोल सीम का क्या एटमॉस्फेयर है, वहाँ का जो भी जनरल एटमॉस्फेयर है, साथ में इसके अंदर क्या आ जाएगा, जो atmosphere in the roof cavities, मतलब रूफ है अंडरग्राउंड माइंस का, तो रूफ में अगर मान लो कोई कैविटी है तो कोल सीम का एटमॉस्फेयर क्या है, प्लस रूफ कैविटी में अगर मान लो कुछ गैस वगैरह प्रेजेंट है तो उसका कंसीडर किया जाएगा। लेकिन क्या नहीं आएगा, इस ये दोनों कंसीडर किया जाएगा, क्या कंसीडर नहीं किया जाएगा कि सील्ड ऑफ एरिया, जो मेरा पैनल मान लो जिसको सील्ड करके रख दिए हैं, जो सील्ड ऑफ एरिया है उसको वहाँ का जो एटमॉस्फेयर है उसको कंडीशन मतलब उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा। और अगर कोई बोरहोल होता है ना कि हम लोग बोरहोल किए हैं सरफेस से ड्रिल, तो अगर कोई बोरहोल ड्रिल किए हैं कोयला में या कोई कोयला के अगल बगल वाला स्टार्टा में, बोरहोल अगर कोयला में ड्रिल किए हैं या एडजेसेंट मतलब क्या कोयला के अगल बगल वाले स्टार्टा में अगर ड्रिल किए हैं एडजेसेंट स्टार्टा में, तो उसको वहाँ का जो एटमॉस्फेयर रहेगा, जो इसमें गैस प्रेजेंट रहेगा, तो उसको हम लोग नहीं कंसीडर करेंगे जनरल बॉडी ऑफ एयर में, इसको कंसीडर नहीं करेंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। ये एग्जाम में चार ऑप्शन दे देगा, पहला कोलसिम दे देगा general atmosphere of coal seam, B में दे देगा general atmosphere of roof cavity, C में दे देगा general atmosphere of sealed off area, और डी में दे देगा ऑप्शन, या अगर मान लो A B C D, A में मान लो दे देगा सिंगल सिंगल ए, अगर पाँच ऑप्शन देता है तो उस केस में हम बता रहे हैं कि ये एक में ऑप्शन दे देगा ये वाला एक, ये बी दे देगा, ये सी दे देगा, ये डी दे देगा, और एक ई में दे देगा ए एंड बी। या हो सकता है कंफ्यूज करने के लिए एक ऑप्शन दे देगा ऑल और एक में दे देगा ए एंड बी, तो लड़का लोग फिर वहां कंफ्यूज कर जाएगा। तो क्या है कि सिर्फ कोलसिम का एटमॉस्फेयर काउंट करना है और रूफ कैविटी का क्या एटमॉस्फेयर है बस वही आएगा, बाकी बेकार का चीज है सील्ड ऑफ एरिया, बोरहोल जो ड्रिल किया गया है उसका atmosphere general body of air में काउंट नहीं होगा। इस चीज को ध्यान रखना है, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट डिफिनेशन के अंदर आता है।
तो देखो क्वेश्चन क्या आया हुआ था, ये जो क्वेश्चन है ना ये यूपी माइन इंस्पेक्टर वाले एग्जाम का है कि wet bulb temperature in any working place in a mine should not exceed. जो डब्ल्यू बी टी होना चाहिए माइंस में किसी भी जगह पे कितना से अधिक नहीं होना चाहिए, सभी लोग बताओ, अभी जस्ट पढ़ाए हैं, सभी लोग बता दो कि कितना से अधिक नहीं होना चाहिए। तो 25 और 30 को तो गलत कर दो, बाकी 30.5 और 33.5। तो जनरल केस क्या है कि किसी भी केस में 33.5 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए, ये था। ठीक है, ये क्वेश्चन तो बाद में देख लेंगे। 84 नंबर क्वेश्चन देखो, अच्छा 79 भी देख लो। 79 नंबर क्वेश्चन देखो क्या है कि सीओ, जो सीओ है वो कितना से अधिक नहीं होना चाहिए। सीओ का परमिसिबल लिमिट क्या है कि सीओ जानते हैं कि 50 पीपीएम से अधिक नहीं होना चाहिए, है ना। तो अगर यहाँ पे तो ये देखो ऑप्शन ये कट गया, क्योंकि पहला ऑप्शन है यहाँ सीओ के बारे में पूछा हुआ है, ये ऑप्शन कट गया। अब ये दोनों ऑप्शन बच रहा है, तो सीओ 50 हो गया, जान रहा है कि हम लोग 25 तो किसी का पढ़े ही नहीं है। और किसी को लग रहा है कि नॉक्स का 7 होता है या 5 होता है, तो देखो यहाँ एक ही ऑप्शन है 50 ppm M, 50 ppm and 5 ppm, तो ऑप्शन ए हो गया। तो देखो कितना क्वेश्चन दिया हुआ है, हमको लग रहा है 6-7 क्वेश्चन है ना, सिर्फ स्टैंडर्ड ऑफ VENTILATION से दिया हुआ है। देखो अभी भी सौम्या रंजन प्रधान 20 बी ऑप्शन मार रहा है, बी ऑप्शन क्यों मार रहे हो, 50 और 5 होगा। Underground coal mine district return airway में, डिस्ट्रिक्ट का जो रिटर्न एयरवे है तो उसमें इनफ्लेमेबल गैस का परसेंटेज कितना से अधिक नहीं होना चाहिए, ये ऑप्शन बता दो। In underground coal mine district return airway should not contain inflammable gas more than, इसका सभी का आंसर डी आ रहा है ना, क्या हो जाएगा 0.75% से अधिक नहीं होना चाहिए। तो रेगुलेशन 153 तुम अच्छे से तुम लोग सभी लोग समझ के रखना, ठीक है। और क्वेश्चन देख लेते हैं, ये क्वेश्चन तो हो ही गया है, ये भी क्वेश्चन शायद, हाँ देखो ये क्वेश्चन लग रहा है दोबारा रिपीट हो गया था क्या, एक मिनट, देखो ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ कि wet bulb temperature in any working place in a mine should not exceed 33.5 degree centigrade. और एक यहाँ पे क्वेश्चन देखो ये वाला कि wet bulb temperature in any working place in a mine should not exceed, तो इसका भी ऑप्शन 33.5 डिग्री सेंटीग्रेड। इसका ऑप्शन देख लो कि methane percentage in general body of air, कि जनरल बॉडी ऑफ एयर में मीथेन का परसेंटेज 1.25 से अधिक नहीं होना चाहिए। तो क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन 1.25 से अधिक नहीं होना चाहिए। अब क्वेश्चन सॉल्व करो, ये क्वेश्चन सॉल्व करो सभी लोग, अभी जस्ट बताए हैं। ये क्वेश्चन क्या है कि quantity of air to be circulated to an underground working, जहाँ पे 150 वर्कर काम कर रहा है लार्जेस्ट शिफ्ट में और डेली प्रोडक्शन है 500 टन। ये ध्यान रखना, डेली का वर्ड यूज जरूर करना चाहिए प्रोडक्शन में, और मैन पावर केस में लार्जेस्ट शिफ्ट जरूर यूज करना चाहिए। अगर यूज नहीं किया है तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना और क्या पूछना चाह रहा है, तो हो सकता है ऐसा क्वेश्चन रिपीट हो जाए। ठीक है, यूपीपीएससी वाला क्वेश्चन उठा के दे दे। अगर मान लो यहाँ बोल देता कि 500 टन हर एक शिफ्ट में हो रहा है, अगर दे देता इसी क्वेश्चन में क्या है कि 500 टन प्रत्येक शिफ्ट में हो रहा है, तो हम लोग के फिर क्या करना पड़ता है यहाँ पे कि 500 इंटू थ्री करना पड़ता तीन शिफ्ट के लिए, 1500 टन प्रोडक्शन हो जाता। लेकिन यहाँ पे क्या दिया हुआ, डेली इतना हो रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 150 इंटू छः क्यूबिक मीटर पर मिनट और 500 टन इंटू 2.5, ये पंद्रह छक नब्बे आ रहा है, 900, और ये 1250 आ रहा है ना क्यूबिक मीटर पर मिनट। मतलब हवा इतना जरूर भेजना है हमारे इसमें। सभी का आंसर आ गया 1250 क्यूबिक मीटर पर मिनट। कुछ नहीं किए हैं, ये हम लोग को मेन पावर वाला जो डाटा है ना 6 और 2.5, ये क्वेश्चन जानते हो हमसे गेस्ट टेस्टिंग में पूछा था कभी, हम भी न्यूमेरिकल कभी इस पे नहीं सोचे थे कि न्यूमेरिकल ऐसा पूछ सकता है, तो गेस्ट टेस्टिंग वाले एग्जाम में हमसे यही क्वेश्चन पूछा था। तो जीटी एग्जाम में जब क्वेश्चन पूछा ना हमसे ये, तो अचानक से ये चीज है, वैसा ही वहाँ एग्जाम्पल दे दिया कि इतना आदमी काम करा ये, तो अचानक से माइंड में स्ट्राइक किया और हम जब ये उसको आंसर बता दिए सोल्व करके, तो हमको वही एक क्वेश्चन पूछा और एक question percentage one first second third degree definition पूछ दिया, ग्रेटर देन मोर देन ऐसा करके साइन करके बताओ, लिख के हमको दिखाओ। तो ये दोनों क्वेश्चन बता दिए, वो खुश हो गया था और नंबर दे दिया था अच्छा खासा।
एक और क्वेश्चन था इसका, हमको लग रहा है, ठीक है छोड़ो, आप क्वेश्चन कर लेंगे। और देखो क्वेश्चन कितना कितना क्वेश्चन है। अब आते हैं।